देखो हम लोग कुछ और प्रॉपर्टीज देखें। देखो जैसे एक प्रॉपर्टी ये होती है, जैसे मान लो हमने क्या किया, एक पैराबोला ले लिया, है ना। कौन सा पैराबोला है, वही वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, है ना। देखो y square equal to four a x parabola ले लिया। देखो ये इसका फोकस होगा। हमने क्या किया, दो पॉइंट्स ले लिए P और Q पैराबोला के ऊपर, है ना। मतलब हमने फोकल कॉर्ड नहीं लिया। फोकल कॉर्ड तब होती जब सीधी लाइन होती है, है ना। जब हम पी क्यू को ज्वाइन करके सीधी लाइन बनाते तब वो फोकल कॉर्ड होती। फोकल कॉर्ड नहीं है, मतलब ऐसा है दो पॉइंट्स। हमने क्या किया, देखो इस P पॉइंट पर एक टेंजेंट बनाया और देखो Q पॉइंट पर एक टेंजेंट बनाया, ध्यान दो, ठीक है ना। मान लो यहां पर ये Q है, ऐसे एक टेंजेंट बनाया P पर, एक बनाया Q पर। देखो मान लो ये T पर काटते हैं, आपने देखा था इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या होता है, ये हमने देखा था, ठीक। देखो अगर हम इसको इससे मिलाएं और इसको इससे मिलाएं, इसी प्रकार इसको भी इससे मिलाएं, ऐसे, है ना। मतलब देखो ये हमारा P पॉइंट पर टेंजेंट है, ये Q पॉइंट पर टेंजेंट है, दोनों टेंजेंट T पॉइंट पर काटते हैं, है ना। हमने PT को फोकस से मिलाया, QT को फोकस से मिलाया। देखो ध्यान दो, ये एंगल और ये एंगल हमेशा बराबर होंगे। मतलब अगर ये एंगल थीटा है तो ये भी एंगल थीटा होगा, ध्यान दो। मतलब PT फोकस पर जो एंगल बनाएगा और QT, देखो ये लाइन QT है ना, देखो ये ऐसे, ये है ना, देखो ये है ना ऐसे, ये और ये, देखो ऐसे, ध्यान दो, ठीक। ये हमारा फोकस। देखो ये जो एंगल होगा थीटा, वही एंगल देखो ये भी होगा थीटा। मतलब पीटी फोकस पे जो एंगल बनाएगा वही एंगल क्यूटी भी फोकस पे बनाएगा, ठीक। अच्छा एक बात और ध्यान दो, इसको हम आसानी से प्रूफ कर सकते हैं। देखो जैसे P पॉइंट को कुछ मान लें, S तो हमको मालूम ही है, Q कुछ मान लें। अच्छा उनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हम निकालना जानते हैं, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, इस एंगल को निकालेंगे, इसका स्लोप निकालें, इसका स्लोप निकालें, तो tan theta angle between two lines हम निकाल सकते हैं, m one minus m two upon one plus m one m two. इसी प्रकार इस एंगल को भी निकाल सकते हैं, है ना। तो हमें इस लाइन और इस लाइन के बीच का एंगल चाहिए और इस लाइन इसके बीच का एंगल चाहिए, वो दोनों एंगल अपने आप से बराबर आएंगे। इस बात को हम बड़ी आसानी से चाहे तो प्रूफ कर सकते हैं, कर नहीं रहे हैं, जरूरत नहीं है, क्योंकि ये रिजल्ट हमें याद रखने हैं। अगर प्रूफ कर भी लिए तब भी जो रिजल्ट मैं बता रहा हूँ ये रिजल्ट हमें याद रखने हैं, ध्यान दो, और करना चाहें तो बड़ी आसानी से इसको हम प्रूफ कर सकते हैं। जैसे P पॉइंट को मान लो 81 स्क्वायर 281, Q को मान लो 82 स्क्वायर 282, है ना। तो T पॉइंट क्या होगा हमने बताया अभी आपको, ठीक। S हमको मालूम ही है ए कॉमा जीरो होता है, ठीक। तो इसका स्लोप निकाल लो m1 और इसका स्लोप निकाल लो m2, फिर tan थीटा का फार्मूला अप्लाई करो, इसी प्रकार इसका स्लोप निकाल लो, इसका स्लोप निकाल लो, tan थीटा का फार्मूला अप्लाई करो, दोनों जगह से tan थीटा बराबर आएगा, ठीक। और ध्यान दो, ये वाला जो एंगल होगा मान लो अल्फा है, वो इसके बराबर होगा अल्फा, और ये वाला जो एंगल होगा मान लो बीटा है, वो इसके बराबर होगा, ये देखो बीटा। मतलब देखो ये जो triangle है, कौन सा triangle, देखो टी एस पी, देखो टी एस पी, ये triangle देखो क्या होगा, है ना, टी एस पी triangle, ठीक है। देखो है ना, देखो ये टी एस पी triangle, ये triangle सिमिलर हो जाएगा क्यू एस टी के। मतलब देखो ये एंगल इसके बराबर, ये इसके बराबर, ये दो triangle के तीनों तीनों एंगल बराबर, तो दोनों triangle क्या हो जाते हैं, सिमिलर। ये बात हमको मालूम है। अगर दो triangle के तीनों एंगल बराबर तो आपस में क्या हो जाते हैं, सिमिलर। अब देखो अगर ये सिमिलर हैं तो सिमिलरिटी की प्रॉपर्टी क्या होती है, करस्पॉन्डिंग sides का रेशियो बराबर। मतलब देखो जैसे ये एंगल थीटा है, इसके सामने की साइड क्या है, पीटी, तो यहां से लिया पीटी। देखो ये एंगल थीटा है, सामने की साइड क्या है, क्यूटी, तो पीटी बाई क्यूटी, है ना। देखो ये पीटी और क्यूटी क्या हो गई, करस्पॉन्डिंग साइड। ओके, देखो थीटा के सामने की साइड और थीटा के सामने की साइड बराबर। देखो जैसे ये एंगल अल्फा है, इसके सामने की साइड क्या हो गई, एस टी। फिर देखो ये एंगल अल्फा है, इसके सामने की साइड क्या हो गई, एस क्यू बराबर। देखो ये एंगल बीटा है, सामने की साइड क्या हो गई, पी एस। देखो ये एंगल बीटा है, सामने की साइड क्या हो गई, एस टी। ठीक, तो ऐसा हम यहां पर लिख सकते हैं, है ना। देखो ये एंगल है, इसके सामने की साइड पीटी, ये एंगल सामने की side QT, PT upon QT equal to, देखो बीटा के सामने की साइड एसपी, है ना, क्या किया, सॉरी अल्फा के सामने की साइड एस टी, और यहां देखो अल्फा के सामने की साइड एस क्यू। फिर देखो बीटा के सामने की साइड पी एस और देखो बीटा के सामने की साइड एस टी आपस में बराबर, है ना। triangle सिमिलर है तो उनकी sides का रेशो आपस में इक्वल होता है, इसमें कोई नई बात नहीं है, वो हमने लिखा। ठीक, तो ये बात हमें याद रखनी है कि अगर हम एक tangent पीटी ले लें क्यूटी, तो फोकस पर उनके बनाए गए एंगल आपस में बराबर होते हैं, और ये दोनों के दोनों triangle आपस में कैसे होते हैं बोलो, सिमिलर होते हैं, ध्यान देना। ठीक, अब देखो क्या करें हम, ध्यान दो, हम लोग क्या करें, एक पैराबोला बनाएं ऐसे करके, देखो ये, ठीक, और देखो यहां पर एक पॉइंट ले लें और उस पर एक tangent बना दें ऐसे, ठीक, ये टेंजेंट बना दिया। और दूसरा पॉइंट इस Q को ही मान लें, देखो दूसरा पॉइंट ये Q हो गया, ध्यान दो ऐसे, और इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या हो गया, T हो गया, ध्यान दो। ठीक, तो देखो एक टेंजेंट ये ले लिया और एक ये ले लिया, क्योंकि देखो ये भी एक टेंजेंट ही तो है, वर्टेक्स पर टेंजेंट है, तो एक टेंजेंट ये लिया, एक टेंजेंट ये ले लिया, और मान लो ये इसका फोकस है फॉर एग्जाम्पल, तो क्या होगा देखो ये जो एंगल बनेगा फोकस पर यहां से, ठीक, और इसका जो एंगल बनेगा फोकस पर, ये आपस में बराबर होंगे। यही तो पढ़ा हमने भी कि क्यूटी का एंगल फोकस पर और पीटी का एंगल फोकस पर बराबर होंगे। देखो पीटी का एंगल फोकस पर और क्यूटी का एंगल फोकस पर आपस में बराबर होंगे, ध्यान दो। ठीक, अच्छा उसके बाद देखो क्या होता है, ये वाला जो एंगल होगा, ये वाला एंगल अगर अल्फा है, है ना, तो क्या होता है देखो ध्यान दो, ये एंगल अगर अल्फा है तो ये एंगल देखो इस एंगल के बराबर होगा, ठीक, और देखो ये एंगल 90 है, हमको मालूम है, तो ये भी 90 होगा, है ना। बोलो ये एंगल थीटा तो ये भी थीटा, अगर ये अल्फा है तो ये इसके बराबर होता है, और अगर ये 90 है तो ये इसके, देखो जैसे यहां पर ये अल्फा एंगल इसके बराबर था, है ना, और देखो ये बीटा एंगल देखो इसके बराबर था, है ना, देखो ये क्यूटी, देखो ये क्यूटी बीटा एंगल इसके बराबर था, वही चीज देखो यहां पर आ गई। अब देखो ये दोनों ट्रायंगल भी सिमिलर हैं, तो प्रॉपर्टी लगा सकते हैं। क्या प्रॉपर्टी, देखो थीटा के सामने की साइड पीटी और देखो यहां थीटा के सामने की साइड क्यूटी, ठीक, देखो अल्फा के सामने की साइड एसटी और देखो यहां अल्फा के सामने की साइड क्यूएस बराबर, देखो 90 के सामने की साइड पीएस और यहां देखो 90 के सामने की साइड क्या हो गई, एसटी, ठीक है, बिल्कुल वही। अब अगर इन दोनों को ले लें तो देखो यहां से क्या हो जाएगा, एस टी स्क्वायर बराबर P S into Q S, ध्यान दो देखो ये एस टी स्क्वायर बराबर P S into Q S, और देखो ध्यान दो ये एंगल 90 हो गया यहां से मालूम चल गया, तो इससे क्या फायदा हुआ, मतलब हम कह सकते हैं कि अगर हम फोकस से टेंजेंट पर कोई भी टेंजेंट परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिलता है वो टेंजेंट एट वर्टेक्स होता है, हम ऐसा कह सकते हैं, है ना। देखो ये मान लो कोई भी टेंजेंट है, अगर हम फोकस से किसी भी टेंजेंट पर परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे तो जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर होगा वो हमेशा टेंजेंट एट वर्टेक्स पर आएगा, हम ऐसा कह सकते हैं। क्योंकि देखो जो परपेंडिकुलर ड्रॉप किया है हमने टेंजेंट पर, तो टी पॉइंट मिला, टी पॉइंट कहाँ आ रहा है, देखो फुट ऑफ इस पर आ रहा है, है ना। टी पॉइंट कहाँ पर आ रहा है, टी पॉइंट आ रहा है टेंजेंट एट वर्टेक्स पर, ऐसा हम कह सकते हैं। तो देखो ये भी वही फोकस से रिलेटेड प्रॉपर्टी है। अभी हमने जितनी भी प्रॉपर्टीज पढ़ी हैं वो देखो सब कहीं ना कहीं फोकस से रिलेटेड प्रॉपर्टीज हैं, फोकस से संबंधित प्रॉपर्टीज। इसको लिखो, है ना। अब देखो ये एंगल आपस में बरा-, बराबर होंगे, इनको आसानी से प्रूफ किया जा सकता है, लेकिन ज़रूरत नहीं है इनको याद रखो। अगर प्रूफ कर भी लेंगे तब भी एग्जाम में ज़रूरत पड़ेगी तो ये याद होने चाहिए, इसको याद करो, ठीक है। लिखो बच्चों ध्यान से इसको।